कैलेंडर। बबली भोलू से।
क्या कर रहे हो भैया?
मैं हाथ पर देख रहा हूँ कि अगले महीने में कितने दिन होंगे।
ये कैसा तरीका है?
यह सबसे आसान तरीका है यह जानने का कि किस महीने में कितने दिन होंगे।
तो मुझे भी सिखाओ।
ठीक है। अच्छा ये बताओ कि एक महीने में कितने दिन होते हैं?
तीस दिन।
देखो, एक महीने में तीस दिन भी हो सकते हैं और इकतीस भी।
ओह,
देखो, मैं तुम्हें यह देखने का सबसे आसान तरीका बताता हूँ कि किस महीने में कितने दिन होते हैं।
जल्दी बताओ।
देखो, पहले अपनी मुट्ठी बांध लो। अपनी दाईं मुट्ठी के सबसे पहले उठे हुए भाग को जनवरी का महीना मानो, यानी कि जनवरी। इसमें इकतीस दिन होते हैं।
और बाकी महीनों में?
अब हाथ का जो पहला गड्ढा है वह फरवरी है और इसमें 28 दिन होते हैं। इसके अलावा हाथ के सभी गड्ढे 30 दिन को दर्शाते हैं। मतलब मुट्ठी बंद करने पर जो उठे हुए भाग हैं वे 31 दिन को तथा जो गड्ढे हैं वो 30 दिन को दर्शाते हैं। अब तुम अपनी मुट्ठी बांधकर बताओ कि मार्च में कितने दिन होते हैं?
इकतीस दिन।
सही जवाब।
वाह, अब मैं इसे कभी नहीं भूलूंगी।
अच्छा, अब मैं तुम्हें कैलेंडर के बारे में कुछ और बातें बताता हूँ।
हाँ भैया,
हम कैलेंडर का कई प्रकार से प्रयोग करते हैं। इसमें हम दिन, त्योहार, अवकाश का दिन आदि भी देख सकते हैं।
वो कैसे?
देखो, कैलेंडर में जो तिथियां लाल स्याही से छपी हैं, वे अवकाश के दिन हैं।
इसमें तो रविवार का दिन भी लाल स्याही से छपा है।
हाँ, क्योंकि वह भी अवकाश का दिन है। एक बात पर गौर करो कि कुछ तिथियां ऐसी हैं जो लाल स्याही से छपी हैं, उसके नीचे त्योहार के नाम भी लिखे हैं।
हाँ,
ये हमारी सुविधा के लिए हैं। इसके अलावा अधिवर्ष भी होते हैं।
अधिवर्ष?
हाँ, जिन वर्षों में फरवरी उनतीस दिन का होता है उसे अधिवर्ष कहते हैं।
ओह,
देखो, मैं तुम्हें एक पते की बात बताता हूँ। जो वर्ष चार से पूरी तरह विभाजित हो जाता है उसमें फरवरी उनतीस दिन की होती है।
तुम्हें इतना सब कुछ कैसे पता?
मैंने पिछली कक्षा में इसे पढ़ा था। अब तो तुम कैलेंडर देख सकती हो ना?
हाँ भैया, बहुत अच्छी तरह।